निफ्टी बैंक निफ्टी गैप अप खुलती है और नीचे आ जाती है, gap डाउन खुलती है, उपर चली जाती है, और कभी-कभी gap अप ओपन हो के सिदह भाग जाती है, या gap डाउन हो के गिर जाती है, वो है कि हम gap up gap down कैसे समझें कि ये resistance होगा या support होगा, option chain के थूँ समझने की कोशिश करते हैं इसकी continuity और reversal को हम कैसे चेक करें अगर resistance वीक हो रहा है तो price can take a break out ये support और ये resistance का काम करते हैं trending market में buying ज्यादा पैसा देता है अब वहाँ पर अगर मुझे unwinding दिखती तो ये gap down होके नीचे जाता अब SM में कोई मुझे कहे call buy कर लो तो मैं कहां से हिम्मत लाऊंगी नमस्ते friends मैं हूँ जोती गुदिया मेरे पास बहुत request आती है investments की भी, swing trading की भी और options की भी videos तो मैं तीनों के equally बनाती हूँ ऐसा नहीं है कि मैं investment की तरफ ध्यान नहीं देती हूँ because investment जो था वो मेरा base था जब मैं रिंग में जाती थी trading करकी कोई concept नहीं होता था buying selling होती थी और वो investment purpose होती थी या फिर व्याज बदला that is futures as of today तो ऐसा है videos तो मैं सारे बनाती हूँ but unfortunately investment वाले videos की views इतनी कम होती है ऐसा लगता है कि जैसे लोगों का investment करके कोई concept रही नहीं गया है anyways मैं तो knowledge देना चाती हूँ जिस पर भी लो अभी एक बहुत ही ज्यादा demand में मेरे पास है वो है कि हम gap up gap down कैसे समझें कि यह resistance होगा यह support होगा breakout होगा यह breakdown होगा निफ्टी और bank निफ्टी में तो बहुत बार हम देखते है निफ्टी बैंक निफ्टी gap up खुलती है और नीचे आ जाती है gap down खुलती है उपर चली जाती है और कभी-कभी gap up open होके सीधा भाग जाती है या gap down होके गिर जाती है इसकी continuity और reversal को हम कैसे चेक करें कि ये continue करेगा या reversal तो चलिए इसी को हम option chain के थूँ समझने की कोशिश करते है उससे पहले मैं जो ये theory based आपको समझाना चाती हूँ इसे समझिए ये हमारा range है और ये हमारा highest call open interest है ये highest put open interest है इस पर भी मैंने बहुत सारे videos बनाए है आप upsearch.club के सारे videos को surf कीजिए उसमें आपको open interest related काफी videos मिलेंगे उन्हें go through कीजिए उन्ही का ये extended version है जो मैं आज सिखा रही हूँ मैं कैसे इसे देखती हूँ मैं कैसे इसको use करती हूँ मैं वो सिखा रही हूँ तो HPY, HCY एक ऐसा माना जाता है कि ये support और ये resistance का काम करते हैं जनरली हमने देखा है कि 500 points का difference चलता है इंडेक्स में जैसे 24,500, 25,000, 25,500 या 24,000, 23,500 इस तरह से हम देखते हैं और bank nifty में 500 भी रहता है, 1000 भी रहता है तो हम देखने हैं कि bank nifty मैं bank nifty समझा रही हूँ उसी के हिसाब से nifty का भी same structure रहेगा मतलब in short में concept समझा रहे हूँ structure दोनों का same रहेगा तो gap up open हुआ say gap up अब gap up open होकर हमको दिख रहा है कि 50K resistance है और 49,500 support है bank nifty gap up open हो गई अब gap up open हुई 50K के पास में मतलब resistance के पास में gap up open होना दोई चीज हो सकती है क्या या तो यह यहां से break करके उपर चली जाए और या फिर नीचे आ जाए कैसे पता चले तो 50K का जो OI है highest call open interest यह resistance का काम कर रही है इसमें अगर additions हो रहे है इसमें अगर additions हो रहे है मतलब resistance strong हो रहा है अगर resistance strong हो रहा है तो price reverse कर सकती है तो यह जो चीज है that is a very very important and crucial points मैं आपको chart और option chain दोनों पे दिखाती हूं और वो ही अगर यहां पर highest call open interest reduce होने लगता है मतलब क्या होता है resistance weak हो रहा है अगर resistance weak हो रहा है तो price can take a breakout there is a possibility क्योंकि जो भीड जो रश 50,000 के call पे खड़ी थी वो लोग वहां से हटकर उपर shift हो जाते हैं either 50,500 या फिर वो निकल के चले ही जाते हैं अगर वो shift हो के 50,500 पे चले गए तो शायद वो नया range बन जाए लेकिन अगर वो 50,000 से हट गए और कहीं भी shift नहीं हुआ तो फिर breakout अच्छा खासा भी हो सकता है तो कोई भी trade करिये बट stop loss के साथ में और stop loss not in mind, stop loss in system दूसरा एक और चीज है बहुत बार ऐसा देखा कि stop loss jump हो जाते है तो friends अगर हमने 120 में option buy किया, sell किया जो भी किया अगर हमने options buy किया है तो हमारी आदत है हम 101.20 का SL लगाते है ऐसा क्यों लगाते हैं हम सीधा सीधा जब यह कर रहा है तो हम 100 का SL with 95 मतलब trigger हम 100 लगा सकते हैं और SL 95 100 हीट हुआ ना तो 95 तक दे दो अगर stop loss jump हो जाता है तो क्या होता है आप भागते जाते हो stop loss पकड़ने के लिए पकड़ने के लिए और जाके 10-25-50 पॉइंट नीचे जाके आपका close होता है उसी तरह से अगर जब हम short करते हैं तो मैंने देखा बहुत लोग क्या करेंगे short करने के बाद 132.70 का SL डालेंगे या 132.5 का stop loss डालेंगे क्यों सीधा सीधा डालिए 135 का trigger with 140 का stop loss 5 पॉइंट का range दे दीजिए हिट हो जाता है जनरली 99.99% हो जाता है 100 की तो गैरेंटी कोई लेही नहीं सकता बट stop loss को round figure में रखिए जिससे आप पीछे-बीछे market आगे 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 ऐसे भागम दोड़ी ना हो हिट मतलब हिट तो market को reversal और continuity मतलब gap up हुआ तो उपर जाएगा और gap up हुआ तो नीचे आएगा यह चीज देखने के लिए मुझे सबसे जादा highest call open interest की सक्त जरूरत है वहां पर addition हो रहे हैं या reduction या जिसे unwinding कहते हैं वह हो रहा है वहां अपर प्रेट के जरूरत है सेमबेगड़ जब गाप्रवन होटा है यह बादेब अटा है वहा हिएष्ट पुट पुट अपर इंटरस्ट लट आससे है पुट पुट अपर इंटरस्ट इस फर्ती नई थावाजं फाफिफोट market gap-down open हुआ या दो दिन पहले का सिनारियो लेते हैं, 50,000, highest put open interest था, ऐसी situation में market gap-down आचाता है, तो यह दो ही चीज होगी, sideways है तो कोई problem नहीं है, writers खुश, बट अगर मैं buyer हूँ, तो मुझे क्या चाहिए, either a reversal और a continuation, reversal के लिए 50,000 के put में addition, और continuation के लिए highest put open interest में reduction या unwinding, unwinding इसलिए कि अगर public वहां से हट रही है, smart money वहां से हट रही है, तभी तो price नीचे जाने के लिए और speed मिलेगी उसे, और मैंने अगर put buy कर रखा है, तो उसमें मुझे benefit मिल सकता है, because trending market में buying ज्यादा पैसा देता है, तो यह जो important points है, अब इसी को हम पहले chart पे देखते हैं, फिर option chain पे, अगर आप यह video अब तक देख रहे हैं, तो I'm sure कि आपको options trading में interest है, पर क्या आप confident enough हो trade करने के लिए, एक profitable options trader बनने के लिए, आपका यह जाना जरूरी है, कि आपको option buy करना चाहिए, या sell, और different market directions में कैसे trade करना चाहिए, अब search की platform पे जोती बुदिया मैंने सारे concepts, simple language और practical examples के साथ सिखाए हैं, तो आज ही enroll कीजे और एक confident trader बनिए, अब ही सबसे पहले हम यह दिखते हैं, market यह gap down खुला था, continue नीचे जा रहा था, यहां के बाद gap down खुला, gap down खुला, और क्या point पे खुला, 50,546, यहां पर 50,500, यह बात कर रही हूं, मैं 26 जुलाई की, 50,500 highest put open interest था, अब वहां पर अगर मुझे unwinding दिखती, तो यह gap down होके नीचे जाता, लेकिन वहां पर मुझे addition दिखने लग गए puts में, मतलब यह उपर जा सकता है, और उसी हिसाब से हम call खरीदेंगे, और call के base पे हम trade ले सकते हैं, अब यहां पर next day, जा हम gap ups, gap down यह सब देखते हैं, देखे, अभी यहां पर, यह वाला जो point है, यह gap down है, हम सिर्फ यह candle देखेंगे, तो फिर इसके लिए मैं आपको एक बार यह सब हटा देती हूं, तो आप देख सकते हो, यह 50,000, मेरा highest put open interest, यह बात है 5 अगस्ट, market open हुआ gap down, यहां पर 55,93, 50,500, याद है मैंने आपको अभी थोड़ी देर पहले बोला, यहां पर अन्वाइंडिंग होना शुरू हो गया, जब अन्वाइंडिंग होना शुरू हो गया 50,500, और नेक्स्ट हाइच्ट पूपन इंट्रेस्ट था 50,000, तो यह जो गाप अपर गाप दाउन्स हैं, बड़े बड़े यह अगर मेजर सपोर्ट और रेजिस्टन्स इसके पास में है, ओप्शन चेन हाइच्ट पूपन इंट्रेस्ट और हाइच्ट कॉल ओपन इंट्रेस्ट के पास में है, वहाँ पर अडिशन या रेड़क्शन यह अगर हम ध्यान से देखें, तो हमें दिखता है, हम समझ सकते हैं और उसी के बेस पे हम ट्रेड ले सकते हैं, तो क्या हुआ, फिफ्टी थाउजन पे अटक गया, फिफ्टी थाउजन के नीचे बंद नहीं हुआ, अब अगर इसको फिफ्टी थाउजन के नीचे जाना है, तो सबसे पहला काम क्या होगा, फिफ्टी थाउजन में रेड़क्शन आएगा, नकी अडिशन्स, तो चलिए, अब हम देखते हैं, उसके बाद क्या हुआ, गैप अपन हुआ, 50,500 के अश्पस उपर गया, मतलख क्या हुआ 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 हुगा, 50,500 was let us say highest put open interest, क्या हुआ होगा? तो 50,000 के इधर जब अन्वाइंडिंग स्टार्ट हुई, प्राइस 50,000, 50,000 भी अन्वाइंडिंग स्टार्ट हुगई होगे, जिप लकुल हुई थी और मार्केट उसी के साथ 49,600, तो 50,000 अगर वो ब्रेक करता है, उसमें अन्वाइंडिंग दिखती है, तो मुझे 49,500 की तरफ जाता हुआ दिख रहा है निफ्टी, अब एसम में कोई मुझे कहे, कॉल बाइ कर लो, तो मैं कहां से हिम्मत लाऊंगी, कॉल बाइ करने की, what about next, next, middle में है, फिर next, again, फिर next, बंद हुआ, 50,156, ओपन कहा हुआ, 50,612, highest call open interest कहा था, 50,500, अगर इसको उपर जाना होता, तो यह 100.00 उपर खुल के भी, उपर जा सकता था, लेकिन 50,500 के अंदर, call में additions हो रहे थे, reductions नहीं हो रहे थे, और, what happened, 50,500 के पास वापस आ गया, next, again, same thing, same story, same thing, and see, again, यह जो हम देख रहे हैं, 13th, right, उसके बाद, आज, आज का भी expiry है, और, market ended, तो यह जो चीज़े होती है, gap up और gap down में देखना बहुत जरूरी होता है, यह चीज़ें, अगर हम option chain के साथ भी देखें, तो मैं इसमें आपको 21 August के हिसाब से एक छोटी सी idea देना चाहती हूं, 14th, यानि आज की expiry तो खतम हो गई, तो अगर हम देखें, तो 21 तारिक का है यह, 50,000 में additions है, उसके ओपर 50,500 है, लेकिन हम market में कहां पे हैं अभी, 50,000 के पास में, क्या यह change in open interest, यह वाला column जो है, वो open interest change है, और यह है OI, तो क्या OI बढ़ी रहा है ना, कम तो नहीं हुआ, और अगर मैं put side में देखूं, तो put side में भी यहां पर मेरा highest put open interest खड़ा है, इसलिए आज market थोड़ा struggle कर रहा था, और 750, 700, 750, 50,000 के पास में ही, struggle करते करते रह गया, हाई कितना है, 49, 959, मतलब 50,000, तो 50,000 के पास में ही, वो struggle करता रहा और expire कर गया, तो इसी हिसाब से, अगर मैं इसे रोज देखूं, तो same way, अगर मैं nifty भी देखूं, मैं यह spot से ही देख रहे हूं, क्योंकि spot से क्या होता है, थोड़ी exact numbers या closeness जादा मिल जाती है, compared to futures, उसमें premium discount हो, सब चकर से मैं निकल जाती हूं, 24,700 के असपास बंध होकर और यह जो खुला gap down, 24,300, 24,500 वाज हाईएस्ट फूट ओपन इंट्रेस्ट, उसके अंदर unwinding स्टार्ट हो गई होगी, नीचे आया, 24,000 वाज नेक्स्ट हाईएस्ट पूट ओपन इंट्रेस्ट, उसमें क्या हुआ होगा, उसमें additions हुए है, unwinding नहीं हुई है, अगर उसमें additions है, तो market reverse कर सकता है, अगर उसमें unwinding होती, तो यह और भी नीचे जा सकता था, और closing जो है, उपर ले दी, next day gap up open, उपर गया, कहां तक गया, उसने कोशिश की उपर जाने की, बट नहीं जा पाया, उसका high जो था, 24,400 के आसपास जाके रुग गया, नीचे आया, again 24,000 ब्रेक नहीं कर पाया, 24,000 का put बहुत strongly खड़ा था, next day वहीं, उसी रेंज में, तो अगर आप देखो, तो ये पूरा अभी तक का जो रेंज है, 24,500 और 24,000 के बीच में ही, निफ्टी का movement चल रहा है, तो gap up और gap downs, ये मुझे indicate करते हैं, यहीं के नहीं, आप कहीं भी देख लो, ये देखिए, ये वाला जो point है, यहाँ पे देख लो, फिर यहाँ पे बंद हुआ, open, gap up open हुआ, तो किस ने act किया as a resistance, 25,000 ने, यहाँ पे भी gap up open किया, 25,000 ने resistance का काम किया, highest call open interest, उसमें reduction नहीं हुआगा, उसमें additions हुआ होगा, और market continue, ये जब चीजें हम देख लेते हैं, तो ये ही हमें guide कर सकता है, कि market उपर जाया सकता है, कि नीचे, फिर भी हम stop loss के बिना trade नहीं करते, और मेरी आप से भी request है, stop loss के बिना trade ना करें, और देखें क्या आपको भी option chain इसी तरह से दिखता है, ये देखें, nifty का option chain, मंथली वाला, nifty अभी भी मैं मंथली ही देखना prefer करती हूँ, highest call open interest, पूरे महिने में 25,000, फिर 24,500, अब उसके बाद 24,000 है, आज additions हुए है, लेकिन highest put open interest में भी additions हुए है, और इसके बाद यहाँ पर भी 24,500 और 24,000, इसी range में market कब से घूम रहा है कितने दिनों से, अगर यह cross करे, तब ना मैं 24 और 25 के बीच में जाऊ, तब तक तो मैं इसी के पास हूँ, जब यह 24 तोड़ेगा, तब मैं देखूंगी 23,500 का सिनारियो, तो इस तरह से हमें option chain, plus charts, gap up, gap down, इन सब चीजों को mix करके एक idea में सकता है, कि हम आज क्या करें, यहां reversal होगा, या continuity होगा, बहुत बार ऐसा होता है, कि हम सवानों बजे, जैसे ही market खुलता है gap up, हम call buy कर लेते हैं, या market gap down खुलता है, put buy कर लेते हैं, या call short कर देते हैं, और फिर बाद में SL हीट हो जाता है, थोड़ा सा देखिए हम कहां खड़े हैं, हम highest put के पास खड़े हैं कि highest call, addition हो रहा है, can widening हो रहा है, अगर इतना सा देख लें, तो आपके पैसों की थोड़ी safety हो जाएगी, वैसे तो options में trade करना ही सबसे बड़ा risk है, बट थोड़ी safety हो जाएगी, इसी तरह से आपको मुझसे और क्या topic सीखना है, आप comment box में लिखिए, मैं कोशिश करूँगी कि option chain, open interest, charts, swing, investments, positional, trading, spreads, यह सब को एकदम simple करके आपके पास लेके आओं, जिस topic पे ज्यादा focus करना है, thank you very much.